आज हम 7th class का 4th lesson apna pyara bharat desh అంటే మన ప్రియమైన భారతదేశం గురించి ఇప్పుడు చదువుదాం. तो इसमें पहले हम लिखेंगे मीनिंग्स। జగ్ ప్రపంచము, న్యారా గొప్పదైన, ప్యారా ప్రియమైన, తారా నక్షత్రము, ఆంఖోं का తారా కనుపాప, శిఖర్ శిఖరము, చంచల్ అస్థిరమైన, సోనా బంగారము, చాందీ వెండి, హీరే వజ్రములు, ఫసల్ పంట, కణ్ అణువు, పావన్ పవిత్రమైన, ధరతి భూమి, స్వర్గ్ స్వర్గము, అప్నా మన. लो सोचो बोलो। इस क्वेश्चन को देखेंगे। चित्र में क्या दिखाई दे रहा है అంటే మనం ఇప్పుడు పైన చిత్రం చూసాం కదా, ఆ చిత్రంలో మనకి ఏమేమి కనిపిస్తున్నాయి? चित्र में तिरंगा झंडा, हाथ में पकड़ी हुई भारत माता, छोटे छोटे झंडे हाथों में लिए लड़के लड़कियां, कुछ घर पेड़ आदि दिखाई दे रहे हैं। तिरंगा झंडा అంటే నేషనల్ ఫ్లాగ్ పకड़ी हुई भारत మాత కనిపిస్తుంది. छोटे छोटे झंडे, लड़के लड़कियां, कुछ घर पेड़ आदि दिखाई दे रहा है। सब बच्चे क्या नारे लगा रहे होंगे? नारे అంటే स्लोगन्स। सब बच्चे खुशी से भारत माता की जय, एक आत्मा हो भारतवासी, आज़ादी सदा सलामत रहे, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा जैसे नारे लगा रहे होंगे। ఇది మనము ఊహించుకొని రాయాలి, ఎందుకంటే చిత్రంలో వాళ్ళు ఏమంటున్నారో మనకి తెలియదు కదా. నారే లగాతే బచ్చోं के मन में कौन से भाव होंगे? భావ్ అంటే ఫీలింగ్స్. ఇప్పుడు స్లోగన్స్ చెప్తున్న పిల్లల మనసులో ఎలాంటి భావాలు, ఎలాంటి ఫీలింగ్స్ ఉండుంటాయి? नारे लगाते बच्चों के मन में आज़ादी की खुशी, इंडिपेंडेंट की खुशी, समानता అంటే ఈక్వాలిటీ, सहृदय, स्वच्छता, प्यार की भावना, देशभक्ति, उल्लासमय उत्साह आदि भाव होंगे। बोलो, भारत देश तुम्हें क्यों प्यारा है? భారతదేశం నీకెందుకు ఇంత ప్రియమైనది?
आंसर है, मेरा जन्म सौभाग्य से इस पवित्र भारत देश में हुआ. నా జన్మ నా అదృష్టవశాత్తము ఈ భారతదేశంలో నేను జన్మించాను. मैं यहाँ बिना किसी तकलीफ के सुख से जीवन बिता सकता हूँ. నేను ఇక్కడ ఎటువంటి కష్టం లేకుండా హ్యాపీగా జీవితాన్ని గడిపేస్తాను. यहाँ सब प्रकार के खाद्यान्न मिलते हैं, पवित्र नदियों का जल मिलता है. మన భారతదేశంలో నదులని పవిత్రంగా చాలా నిర్మలంగా మనం అనుకుంటుంటాం. तो ऐसे पवित्र नदियों का जल मुझे पीने को मिलता है. जीवन बिताने के अनेक सुविधाएं मिलती है. జీవన్ని లైఫ్ని గడిపేయడానికి చాలా ఫెసిలిటీస్ ఉన్నాయి. खासकर भाईचारे की भावना, अपने जन्म को सार्थक बनाने और धर्म मार्ग में चलने के संदेश इस देश की मिट्टी से मिलते हैं. इसलिए भारत देश मुझे बहुत प्यारा लगता है. सेकंड क्वेश्चन, कविता में भारत को धरती का स्वर्ग क्यों कहा गया होगा? అంటే ఈ పోయంలో భారతదేశాన్ని ఈ భూమండలానికే, ఈ భూమికే స్వర్గంలాగా ఎందుకు అన్నారు? धरती का मतलब पूरी भूमि का यही स्वर्ग है. क्या? भारत. पवित्र इस भारत देश की मिट्टी बहुत उपजाऊ है. यह हमारे लिए आवश्यक सब प्रकार की फसलें पैदा होती हैं. यहाँ की मिट्टी में बहुत उर्वरा है, बहुत उर्वरा है. यहाँ हमारे लिए आवश्यक सब प्रकार की फसलें पैदा होती हैं. మనం తినడం కోసము పంట పొలాలు పండుతుంటాయి. పవిత్ర నదియాँ बहती है, పవిత్రమైన నదులు పారుతుంటాయి. देश में अनेक ऊंचे पर्वत है. పర్వత అంటే కొండలు, పర్వతాలు. खासकर हिमालय पर्वत, इनसे देश की रक्षा होती है. హిమాలయ పర్వతం మన దేశానికి రక్షణగా ఉంటుంది. इस देश की मिट्टी का हर कण में बहुत पवित्र है. जग में ऐसी सुख सुविधाएं मिलने वाला देश सिर्फ हमारा भारत ही है. అంటే ఇంకా ఈ వరల్డ్లో, ఈ జగులో, ఈ వరల్డ్లో ఇన్ని ఫెసిలిటీస్ గల దేశము మన భారతదేశమే. इसलिए भारत को धरती का स्वर्ग कहा गया. अभी हमने सुनो और बोलो के फर्स्ट क्वेश्चन और सेकंड क्वेश्चन को देख लिए हैं. अब पढ़ो बिट देखेंगे. पढ़ो बिट, कविता पढ़िए और कविता भाव किन पंक्तियों में है उन पंक्तियों को लिखिए. तो अभी हमें यह पढ़ना है और ये इसकी मीनिंग, इसका भावार्थ हमें कौन सी लाइन में मिलती है उस लाइन को लिखना है. तो सबसे पहले हम लिखेंगे फर्स्ट लाइन.
इसके कण कण में संदेश, ये हो जाएगा नंबर वन, आप यहाँ लिखोगे। और नंबर टू, नंबर वन इधर लिख लेना और नंबर टू के लिए आप लिखोगे यहाँ नंबर टू में क्या लाइन लिखोगे, ऐसा ऐसा पावन है यह देश। ये सेकंड लाइन में आ जाएगा। फर्स्ट लाइन होगा इसके कण कण में संदेश है और दूसरा लाइन ऐसा पावन है यहाँ, ये जो दोनों डैश दिया उसमें लिखना है। नेक्स्ट आ, कविता में पहले क्या आया है उसे क्रम में लिखना। अभी हमने पोयम पढ़ा है, पोयम पढ़े ना, तो उस पोयम के हिसाब से फर्स्ट कौन सा आएगा, सेकंड कौन सा आएगा, पोयम के हिसाब से हमें अरेंज करके लिखना है। तो सबसे पहले आएगा इसके कण कण में संदेश, ये पहला हो जाएगा। ऐसा पावन है यह देश, ये नंबर टू। है धरती का स्वर्ग यही, नंबर थ्री। Apna pyara Bharat Desh, ये नंबर फोर पे आएगा। अब लिखो बिट देखेंगे। लिखो बिट के क्वेश्चन, हमारे देश किन किन कारणों से सुंदर लगता है। మన భారతదేశం ఏమేమి కారణాలతోటి అందంగా అనిపిస్తుందో అది రాయాలి. భారత్ పవిత్ర और విశాల్ దేశ్ హై. భారతదేశం చాలా పవిత్రమైనది ఇంకా విశాలమైన దేశం. హమే హమేషా హర్ ప్రకార్ కా వాతావరణం మిల్తా హై. ఇక్కడ అన్ని ప్రకారాలుగా అన్ని రకాలుగా వాతావరణం అనేది ఉంటుంది. సబ్ ప్రకార్ की ఫసలేं यहाँ पैदा होती है. అన్ని రకాలుగా పంట పొలాలు పండుతాయి. यहाँ నా మిల్నే వాలి కోయి ఫల్ నహీ. ఇక్కడ దొరకని వస్తువు దొరకని ఫ్రూట్ అంటూ లేదు. భారత్ కే తీనో ఓర్ సాగర్ హై. భారతదేశానికి కి మూడు పక్కల మనకి సముద్రాలు ఉన్నాయి. उत्तर में हिमालय पहाड़ है. भारत के लिए मुकुट जैसा है. మన హిమాలయ పర్వతము కిరీటంలాగా పనిచేస్తుంది. భారత్ దేశ్ సదా హరా భరా రహతా హై. భారతదేశం ఎప్పుడు పచ్చని పంట పొలాలతో ఎప్పుడు పచ్చదనంగా ఉంటుంది. हरियाली सदा बनी रहती है. यहाँ पहाड़ की तराइयाँ भी है. अनेक प्रकार के पेड़ पौधों से भरे जंगल है. చాలా రకాలమైన నా చెట్లతోటి ఎప్పుడు పచ్చగా ఉంటుంది ఇక్కడ అడవులు. खासकर सभी धर्मों के लोगों के बीच एकता की भावना बनी रहती है. అన్ని ధర్మాల వాళ్ళు भाई बहन की तरह मिलकर रहते हैं.
लोग सुख शांति से जीवन बिताते हैं. యుక్తంగా జీవితాన్ని గడుపుతున్నారు. इन सभी कारणों से भारत हमें बहुत सुंदर लगता है. ఇన్ని కారణాలతో మన భారతదేశం చాలా అందంగా అనిపిస్తుంది. शब्द भंडार. डिब्बे में से एक जैसे अर्थ वाले शब्दों की तालिका बनाइए. एक जैसे అంటే ఇక్కడ पर्यायवाची शब्द दिया है, उसको हम एक जैसे शब्दों वालों को इधर और इधर दोनों कॉलम में, इस कॉलम में, इस कॉलम में यहाँ जो दिया हुआ है उसे इधर इधर फिल करना है, एक जैसे वर्ड वाले। तो एग्जाम्पल दिया है भूमि और धरती, दोनों भूमि और धरती एक ही चीज़ को बोलते हैं, अर्थ को ही बोलते हैं। तो वैसे सेम मीनिंग आने वाले वर्ड्स को यहाँ लिखना है। आँख, आँख इधर आ जाएगा, आँख का पर्यायवाची शब्द होता है नयन, ये नयन आप इधर लिखोगे। नेक्स्ट लिखोगे तारा, तारा इधर लिखोगे। नक्षत्र इधर लिखेंगे। पवित्र, पवित्र हम इधर लिखेंगे। पावन, पावन इधर लिखेंगे। दुनिया इधर लिखे दुनिया, तो हम लिखे इधर जग। स्वर्ण इधर लिखे स्वर्ण, तो सोना इधर लिखे सोना। ऊंचे, ऊंचे को इधर लिखेंगे, ऊंचे के बाद बड़े, ये जो बड़े हैं उसको हम इधर लिखेंगे। आई बात समझ में? भाषा की बात। भारत एक विशाल देश है, इसकी संस्कृति बहुत प्राचीन है, इसकी गरिमा महान है। यह विश्व का सुंदर देश है। यह अनेक भाषाएं बोली जाती हैं। जो शब्द संज्ञा सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। तो अभी हमारे इन शब्दों में पूरा किया है ये विशाल, प्राचीन, महान, सुंदर, अनेक, ये पूरा विशेषण है। तो विशेषण का डेफिनेशन क्या है? जो शब्द संज्ञा और सर्वनाम की विशेषता बताते हैं उन्हें विशेषण कहते हैं। जैसे कि मोटा, चतुर, गरीब, खट्टा, आधा, पूरा, एक, दस, दूसरा, थोड़ा, बहुत आदि। ये तो यहाँ कने टेक्स्ट बुक में बहुत छोटा दिया है, अगर आप लोग चाहोगे तो हम विशेषण का ग्रामर पॉइंट एकदम अच्छी तरह से नेक्स्ट वीडियो में अपलोड कर देंगे। सृजनात्मकता, देशभक्ति से संबंधित दो नारे लिखो। नारे అంటే ఏంటిది? स्लोगन। किसके ऊपर लिखना है स्लोगन? देशभक्ति के ऊपर स्लोगन लिखना है। तो प्यारा प्यारा है, खुशियों का भारत हमारा है। दूसरा, चाहे जान चले जाए भारत पर आंच ना आए। यहाँ से लेसन नंबर फोर के पूरे question answer text book bits पूरे कंप्लीट हो चुके हैं।